वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए। नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका बहुत बहुत स्वागत है शाहगढ़ आउटर से। आज है 5 जनवरी और शाहगढ़ आउटर से ये वीडियो भेजा है भाई सुखलाल वर्मा ने, हमारे रेल रिपोर्टर सुखलाल वर्मा जी। वीडियो भेजने के लिए धन्यवाद। जैसा आपको पूर्व में मैंने दिखाया था कि यहाँ पर जो स्टॉपर लगा था उसको हटा लिया गया है और जैसा अब आप विजुअल्स देख रहे हैं, यहाँ पर जो वेल्डिंग मशीन आई थी उसको यहाँ पर अब क्रेन्स लगी हुई हैं, ट्रैक से उतार के यहाँ पर वापस भेजा जाएगा। तो उसको आप देखिए किस प्रकार से यहाँ पर जो मशीनें लगी हुई हैं, क्रेन्स, आप देख सकते हैं किस प्रकार से इसको लिफ्ट किया जाएगा। बाएं हाथ पर आपको यहाँ पर सिग्नल नज़र आ रहा होगा जो लगा हुआ है, जो कि शाहगढ़ की दिशा में जो ट्रेन्स आएंगी रूट इंडिकेटर के साथ उनको लेगा। यहाँ पर मास्ट आपको दिख रहा होगा राइट हैंड साइड पर लगा हुआ है और साथ ही साथ चूंकि स्टॉपर हट गया है तो यहाँ पर अब शाहगढ़ आउटर से जो kptl है, जो कि यहाँ पर इस रेलखंड पर जैसा आप सब जानते हैं कि जो हमारा ऐशबाग सीतापुर मैलानी पीलीभीत आमान परिवर्तन का कार्य हुआ है, तो इसमें यहाँ पर जो रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का कार्य लगाने का जो काम था वो kptl यानी कल्पतरु पावर ट्रांसमिशन लिमिटेड जो कंपनी है उसको दिया गया था। तो यहाँ पर kptl के कर्मचारी भी पहुंच गए हैं। ये आप देख सकते हैं येलो कलर की जो हेलमेट होती है सुरक्षा के उपकरण लगा करके, और जो उनकी जैकेट होती है जिसमें एक प्रकार का जो एलिमेंट होता है जिससे चमकती है रात के अंधेरे में भी, रेडियम लगा होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं kptl के कर्मचारी आपको पीले रंग की हेलमेट पहने नजर आ रहे होंगे, क्योंकि अभी यहाँ पर रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के जो कार्य हैं, तार लगाने का काम, उसकी शुरुआत हो गई है। वो कार्य यहाँ पर किया गया आज। तो यहाँ पर दिन के समय चूंकि ब्लॉक नहीं मिल पाया था और जैसा आप सब जानते हैं कि मुख्य ट्रैक पर यहाँ पर आगे लोको आकर के रिवर्स होता है, जीरो पचास छियासी जो ट्रेन आती है लखनऊ जंक्शन से शाहगढ़, तो जब उसका लोको रिवर्सल हो गया उसके बाद यहाँ पर इनको ब्लॉक दिया गया, तो इन्होंने यहाँ पर फिर अपना कार्य शुरू किया। लेकिन उसके पहले यहाँ पर जो बड़ा काम हुआ उसको हम आपको दिखा रहे हैं, एक्सक्लूसिव तस्वीरें, ये विजुअल्स देखिए किस प्रकार से ट्रैक पर पटरियां दोनों आपको दिख रही होंगी, जो रेल्स हैं उनको किस प्रकार से देखिए टेढ़ा यहाँ पर रखा गया है, जिसके ऊपर पूरी ये हैवी मशीन, वेल्डिंग मशीन यहाँ पर सरकाई गई है। और अब क्रेन इसको अलग-अलग जो पार्ट्स इसके हैं उसको अलग कर रही है। ऊपर की जो मशीनरी होती है उसको उठाया जाएगा। अभी आप देखेंगे आप वीडियो में आगे। इस प्रकार के दृश्य अक्सर देखने को नहीं मिलते हैं।
तो शाहगढ़ आउटर से आप ये विजुअल्स देखिए किस प्रकार से आज यहाँ पर दिन भर काम चले। बादल लगे हुए हैं, आजकल उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड चल रही है। मौसम जो है वो उतना अच्छा नहीं है फ़िलहाल, लेकिन यहाँ पर गनीमत ये रही कि आज जो हमारा शाहगढ़ पीलीभीत सेक्शन है इस दिशा में बारिश नहीं पड़ी। जिस प्रकार से लखनऊ में और यहाँ पूर्वांचल में बारिश भी हो रही है, आज बादल भी लगे हैं, कड़ाके की ठंड है, गलन यहाँ पर भी है, लेकिन गनीमत है कि बारिश नहीं हो रही है, क्योंकि बारिश के कारण भी क्या होता है कि जो कार्य हैं वो बाधित होते हैं। और यहाँ पर अब आप देख सकते हैं स्टॉपर तो जहाँ पर लगा था वो हट ही गया है, ट्रैक पूरा अब आपको सीधा दिख रहा होगा, पीछे शाहगढ़ की दिशा है जिस दिशा में अभी ये क्रेन्स खड़ी हैं, सामने इधर शाहगढ़ स्टेशन है दूर पे। और अब ट्रैक के ऊपर आगे तक यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारे कैंपिंग कोच होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं रेलवे विद्युतीकरण संगठन, उसके लिए यहाँ पर देखिए जो ये कोच आप देख रहे हैं, सावधान भी लिखा हुआ है इस पर कि ऊपर तार एनर्जाइज किए जाएंगे। और ठीक इस कोच के आगे आपको तार के बंडल नज़र आ रहे होंगे, उसके ठीक आगे ओ एच ई वैन खड़ी है। तो दोपहर के बाद से यहाँ पर तार लगाने का काम शुरू किया जाएगा, जैसा बता रहे थे सुखलाल जी। और अब एक दो दिन में संडे को हम कोशिश करेंगे कि जब थोड़ा तार लग जाएगा, ये वायरिंग का काम आज से शुरू हो गया है पाँच जनवरी से, तो अब संडे को जब ये तार आगे बढ़ते हुए संडे की दिशा में थोड़ा लग जाएगा, पहुंचेगा, तो आपको उसके बाद फिर अपडेट देंगे ताकि आपको कुछ डिफरेंस नज़र आए और किस प्रकार से यहाँ पर अब कार्य किए जा रहे हैं वो आपको दिखेंगे कि तार लगाने का काम तेज़ी से अब संदई की दिशा में किया जाएगा, जिसके बाद संदई से माला ब्रिज की दिशा में जो फाउंडेशंस पक्की बना ली गई हैं वहाँ पर जो ओ एच ई मास्ट हैं उनको डाला जाएगा और फिर इसी ट्रैक के ऊपर से ही ये ओ एच ई वैन होगी और फिर उसमें क्या होगा, या कोई क्रेन आएगी तो उसके पीछे के वैगन में सीमेंट कंक्रीट वाला जो मिक्सर होता है वो लगा होगा। और मुझे लगता है जिस प्रकार से बांकेगंज से मैलानी जंक्शन के बीच में आपने देखा जो मास्ट थे उसके अंदर जो सीमेंट का मिक्सचर भरा जाता है वो वैगन के ऊपर से ही डाला जाता है। नीचे जंगल में कहीं मसाला नहीं सानते हैं जैसा कि मना है वन विभाग की तरफ से, तो उसी वैगन के ऊपर से मसाला सान के मास्ट के अंदर उनको डाला जाएगा। यहाँ पर आप देखिए किस प्रकार से ये क्रेन्स यहाँ पर लगी हैं निरंतर, और जो काम हो रहा है आज वेल्डिंग मशीन को वापस भेज दिया गया है क्योंकि वेल्डिंग यहाँ पर ऑलमोस्ट हो गई है। अब जो ट्रैक है वो ऑलमोस्ट आप मान सकते हैं पीलीभीत जंक्शन तक बिछा लिया गया है। सिर्फ और सिर्फ बीच का टुकड़ा माला नदी के जो पुल पर काम चल रहा है उसके दाहिने और बाहिने तरफ, यानी कि जो हमारी शाहगढ़ की दिशा हो जाएगी और जो हमारी माला स्टेशन की दिशा हो जाएगी, दोनों दिशाओं में लेफ्ट और राइट में ब्रिज के वहाँ पर जो है नदी के दोनों छोर पर ट्रैक वहाँ तक आ गया है। अब तैयारी की जा रही है पुल को बांधने की। वहाँ पर जो ब्रिज आएगा वो गर्डर ब्रिज आएगा, तो गर्डर्स असेंबल किए जा रहे हैं, वो कार्य भी रात दिन चल रहा है। और पूरी कोशिश है कि 31 जनवरी तक जो माला का पुल है उसको तैयार कर लिया जाए। आधा पिलर बना ही लिया है ऑलमोस्ट, आपने पूर्व में जो हमारे वीरेंद्र सिंह चैनल है उस पर देखा होगा, माला नदी के पुल को उन्होंने कवर किया है। तो वहाँ पर जो पुल का काम है अब काफ़ी तेज़ी से किया जा रहा है। और यहाँ पर आप देखिए ये जो वेल्डिंग मशीन है जिसने पूरे ट्रैक पर जो रेल्स यहाँ की थी उनको वेल्ड किया और जो ट्रैक तैयार किया गया, यहाँ पर मैनुअल वेल्डिंग नहीं हुई है, थर्माइट वेल्डिंग जैसे की जाती है। ये अब आप देखिए क्रेन ने ऊपर पूरा बॉक्स लिफ्ट कर लिया है जो वेल्डिंग मशीन का बॉक्स होता है, और नीचे से जो उसकी चेसिस है आप देख सकते हैं उसको किस प्रकार से देखिए यहाँ पर खिसकाया जा रहा है, किस प्रकार से पूरी ये जो ट्रक है जिसके ऊपर ये वेल्डिंग की मशीन चलती है, देखिए किस प्रकार से खिसक रही है। अभी ये रेल्स और खिसकाई जाएंगी। ये आप देखिए कितनी लेबर लगी हुई है। आज मेजर काम जो हुआ वो यही हुआ है और इसी के कारण तार लगाने के काम में भी थोड़ा विलंब हुआ, क्योंकि kptl ने तैयारी तो पहले से ही कर ली थी कि आज तार लगना है, लेकिन चूंकि यहाँ पर ये बड़ी-बड़ी जो क्रेन्स हैं और इतनी बड़ी ये जो वेल्डिंग मशीन है इसको हटाया जा रहा था, इसको शिफ्ट किया जा रहा था, जिसके कारण से तार लगाने का काम दोपहर के बाद तीन बज चुके थे, उसके बाद ही कहीं जा कर के इनको ब्लॉक की परमिशन मिली। जो कार्य शुरू किया है उसके बाद ही कार्य शुरू किया है। तब तक यहाँ पर ये कार्य चल रहे थे। अभी हम आपको आगे से भी दिखाएंगे जो ओ एच ई वैन है जो यहाँ पर कार्य चल रहा है। तो शाहगढ़ पीलीभीत जो कार्य हैं ये अंतिम चरण में है, लास्ट फेज प्रोजेक्ट का हो रहा है। तार लगाने के साथ ही काम खत्म होते जाएंगे, उसके बाद फिर सीधे सीधे सीआरएस निरीक्षण होगा। एसएसपी यहाँ पर तैयार ही है। रेल्स आप देख सकते हैं किस प्रकार से आगे खिसकाई जा रही हैं। सिग्नल के पास यहाँ पर यह कार्य चल रहा है और पूरी प्लेलिस्ट मैंने बना दी है। पीलीभीत शाहगढ़ के अंडर अगर आप जाएंगे, प्लेलिस्ट देखेंगे, चेक करेंगे तो पीलीभीत शाहगढ़ के जो वीडियोस हैं सब एक जगह आपको मिल जाएंगे। और इसी तरह का कंटेंट यहाँ पर मैं लाता रहता हूँ। तमाम सारे जो रेल रिपोर्टर्स हैं उनकी बदौलत आप तक ये विजुअल्स आते रहते हैं अलग-अलग जगह के, क्योंकि सब जगह जाना संभव नहीं हो पाता है। तो चैनल को भी आप सपोर्ट करिए, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर्स बनिए, ज्वाइन करिए। तो यहाँ पर आप देखिए क्रेन ने किस प्रकार से पूरी वेल्डिंग मशीन को हवा में ऊपर लिफ्ट कर लिया है। और अब यहाँ पर इधर बाएं हाथ पर आपको सिग्नल दिख रहा होगा, अभी सिग्नल भी पेंट होने बाकी हैं। और ये कार्य अब मुझे लगता है यहाँ से आप दो हफ्ते का समय मानिए तो सिग्नल के जो शाहगढ़ साइड काम हुए हैं, सिग्नल पेंट वगैरह होने का, और यहाँ पर भी अब जगह-जगह जो पत्थर लगाए जाते हैं अलग-अलग, जिसमें ट्रैक की लेवल होती है या डिस्टेंस है, या कहीं पर जो साइन बोर्ड्स लगाए जाते हैं, कहीं पर अगर फाटक आ रहा है तो सीफा आपने देखा होगा, सीटी बजाइए आगे फाटक है।
है ना, डब्ल्यू एल वेसल, आगे लेवल क्रॉसिंग ऑब्लिक एल करके लिखा रहता है, तो उस तरह के जो साइन बोर्ड्स लगाए जाते हैं उनको लगाने का भी काम तेज़ हो जाएगा। और पूरी कोशिश करेंगे कि आपको संदई से भी हम जल्दी ही अपडेट दें कि वहाँ पर जो सिग्नल लगना था नहर की तरफ उसका क्या हुआ, वहाँ की अपडेट भी हम आपको देने की कोशिश करेंगे। फिलहाल यहाँ पर आप देखिए जो वेल्डिंग मशीन यहाँ पर आई थी उसको किस प्रकार से अलग किया है क्रेन ने, वर्कर्स लगे हैं। और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जो kptl के कर्मचारी हैं मास्ट के ऊपर चढ़ रहे हैं। यहाँ पर आप देखिए किस प्रकार से काम होने हैं। आगे क्रेन अपना काम कर रही है। यहाँ पर सिग्नल बाएं हाथ पर आपको दिख रहा होगा, ऊपर आप तार देख सकते हैं जो आ रहा है। इसी तार को आगे संदई होते माला स्टेशन और उसके बाद वहां से आगे पीलीभीत ले जाया जाएगा। पीलीभीत की दिशा से भी जो कार्य किए गए हैं वहां पर पहले सिंगल तार लगाया गया था जो kptl ने शुरुआत की रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्यों की पीलीभीत साइड से। तो पीलीभीत साइड से माला की तरफ मास्ट में जो अर्थिंग के काम होते हैं, जो पट्टी लगाई जाती है, उसको लगाने का काम हुआ है वहां पर। और जहां जहां ब्रैकेट्स रह गए थे उनको लगाया जा रहा है। और कुछ एक जो मास्ट हमारे सड़ा पुल के पास डाले गए हैं जहां पर फाउंडेशन बनाई गई थी, तो उनको वहां पर kptl ने कार्यों को किया है। और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो आप देख रहे हैं न्यूट्रल लगाया जा रहा है, जिससे कि जो पावर सप्लाई है वो आगे तार लगाने का काम होगा। मेन कॉन्टैक्ट वायर के अंदर देखिए किस प्रकार से यहाँ पर लगाया जाता है। सर्किट ब्रेकर आप कह सकते हैं एक प्रकार से न्यूट्रल, जिस प्रकार से ये लग जाता है तो उसके बाद यहाँ से आगे पावर फ्लो नहीं होती है, पावर ज़ीरो हो जाएगी, कट जाएगी। और उसके बाद ही फिर पूरी सावधानी पूर्वक kptl के लोग काम शुरू करेंगे। आप सामने देख सकते हैं स्टॉपर यहाँ पर हट चुका है। स्टॉपर कहाँ पर था हम आपको फिर दिखाएंगे। मास्ट के ऊपर आप देखिए kptl के कर्मचारी OHE मास्ट के ऊपर चढ़ रहे हैं। और यहाँ से आपको जो हमारी कैंपिंग कोच है उसके ऊपर भी तार दिख रहा होगा आगे। तो तार लगाने का काम kptl ने शुरू कर दिया है, ये बड़ी खबर है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर आज शाहगढ़ स्टेशन पर दिन भर काफ़ी गहमा गहमी रही आउटर पे, क्योंकि ये जो वेल्डिंग मशीन है इसको यहाँ से शिफ्ट किया जा रहा है। वर्कर्स यहाँ पर आप देखिए किस प्रकार से इस मशीन को, जो आगे ट्रक है वेल्डिंग मशीन, अब आप देखिए पूरी इसके ट्रक के चेसिस के ऊपर यहाँ पर इसको रखा गया है ट्रेलर के ऊपर, और यहाँ से इसको फिर ले जाया जाएगा। तो यहाँ पर आप देखिए अब आगे यहाँ पर OHE वैन आपको दिख रही होगी। kptl के कर्मचारी यहाँ पर खड़े हुए हैं और इसी OHE वैन की सहायता से रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्यों में अब जो सबसे अंतिम काम होता है तार लगाने का, डबल वायर यहाँ पर चलेगा आगे, कैटनरी वायर और हमारा कॉन्टैक्ट वायर, उसको लगाने का काम अब किया जाएगा। अब हम आगे की दिशा में आ गए जहाँ से आपको विजुअल्स दिखा रहे हैं। तार के रोल्स पीछे बंडल यहाँ पर रखे हुए हैं।
जिनको लगाने का काम अब तेज़ी के साथ जो मास्ट में ब्रैकेट्स लगा लिए गए हैं, संदई तक ऑलमोस्ट लगाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। कहीं कहीं पर कुछ टहनियाँ बढ़ गई हैं संदई स्टेशन के पास भी, जो हॉल्ट है संदई हॉल्ट प्लेटफॉर्म के पास, वहाँ पर जो टहनियाँ पेड़ों की बढ़ गई हैं उनको भी कटाई छटाई करनी पड़ेगी। तो ये आप देखिए किस प्रकार से वायर ऊपर आपको दिख रहा है कैंपिंग कोच के ऊपर से। तो ये कार्य अब वायरिंग का यहाँ पर kptl शुरू कर रही है। स्टॉपर हट गया है, स्टॉपर के आगे अब जो है ओ एच ई वैन और कैंपिंग कोच पीलीभीत की दिशा में, माला की दिशा में धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा। इस प्रकार से अब रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्यों का बहुत लंबे समय से इंतज़ार था कि कब स्टॉपर हटेगा, तो स्टॉपर फाइनली हट गया चार तारीख को, और पाँच तारीख से अब वायरिंग का काम शुरू हो रहा है। तो मुझे लगता है नौ दस जनवरी तक वायरिंग संदई तक कंप्लीट कर ली जानी चाहिए, क्योंकि बहुत तेज़ी से तार लगाने का काम होता है और उसके बाद होल्डर्स में उनको ग्रिप करते जाते हैं, फिर तार को खींचा जाता है, टाइट किया जाता है। तो इसी ओ एच ई वैन की सहायता से यहाँ पर अब रेल इलेक्ट्रिफिकेशन के कार्य संदई होते माला ब्रिज की तरफ जंगल के अंदर धीमे धीमे बढ़ेंगे। धीरे धीरे कार्य होगा तार लगाने का, क्योंकि इस प्रोजेक्ट में अब केवल तार लगाने का काम और एक माला का जो पुल है वही रह गया है। बाकी माला स्टेशन के ऊपर पैनल रूम तैयार किया जा रहा है, सिग्नल लगाने का काम और वहाँ पर ओ एच ई मास्ट डालने का काम ये होगा। तो यहाँ से सामने दिशा हो जाएगी हमारे माला की। अब आप देख सकते हैं ट्रैक कितना अच्छा लग रहा है और सामने आगे ऊपर आप देख सकते हैं तार जो जा रहे हैं, इनको फाइनल किया जाएगा और जल्दी ही उम्मीद है कि माला का पुल भी तैयार हो जाएगा। स्टॉपर यहाँ पर हुआ करता था, देखिए ट्रैक आपको दिख रहे होंगे दो अलग-अलग अंदर से जो रंग है, तो ये यहाँ पर ट्रैक इतना जो नई रेल्स हैं वो लगाई गई हैं। पुरानी रेल्स आप देख सकते हैं बाएं हाथ पर पड़ी हैं और टेम्परेरी स्टॉपर भी हटा दिया गया है, साइड में पड़ा है, क्योंकि ओ एच ई वैन और कैंपिंग कोच और तार लेकर के जो वैगन गई है वो यहीं से आगे गई है। तो ये था एक अपडेट शाहगढ़ से।